तो CorelDRAW के कोर्स का ये सबसे पहला वीडियो होने वाला है। तो इस वीडियो में हम लोग बेसिक जानेंगे कि CorelDRAW में आखिर हम लोग कैसे क्या कर सकते हैं, इसका बेसिक स्ट्रक्चर क्या है, किसको क्या कहा जाता है, किसका क्या काम होता है, बेसिक स्ट्रक्चर हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। इसके बाद आने वाली वीडियोज में हम लोग टूल्स देखेंगे एंड इसके बाद बहुत सारा प्रोजेक्ट वर्क भी हम लोग करेंगे ताकि आप लोग CorelDRAW को बेटरली समझ पाए और इसका उपयोग आसानी से कर सके। तो जैसे ही आप अगर CorelDRAW को स्टार्ट करते हैं तो CorelDRAW को स्टार्ट करने समय कुछ इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस दिखता है, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको न्यू डॉक्यूमेंट करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पे गेट स्टार्टेड कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर मिलेगा। एंड प्रोजेक्ट पे क्लिक करेंगे। प्रोजेक्ट पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस आएगा। तो सबसे पहला आपको यहाँ पूछा जाएगा नाम। तो आप अपने प्रोजेक्ट का अगर कुछ नाम देना चाहते हैं तो आप अपने यहाँ पे नाम दे सकते हैं। जैसे हम यहाँ पे आईडी कार्ड दे रहे हैं, ठीक है, कुछ इस तरीके से यहाँ पे नाम हम दे रहे हैं ID card. Number of pages मतलब जो अभी हम लोग पेज लेंगे तो वो आप कितना पेज लेना चाहते हैं, एक पेज, दो पेज, तीन पेज, जितना भी आप लेना चाहते हैं आप ऑटोमेटिक यहाँ पे बता देंगे, उतना पेज का आपका यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट खुल जाएगा। तो हम यहाँ पे सिंगल पेज लेना चाहते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे आरबीजी रेड येलो ब्लू अगर कलर वाला आप बैकग्राउंड लेना चाहते हैं प्राइमरी कलर, तो आप यहाँ पे इस पे चेक करेंगे। बाय डिफॉल्ट आप इसी पे रहने दें, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे डायमेंशन वाला ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे पेज का साइज पूछा जा रहा है, तो किस पेज का साइज लेना है। तो अगर आप पार्टिकुलर कोई चीज बना रहे हैं, जैसे आईडी कार्ड बना रहे हैं या कोई लोगो बना रहे हैं, तो यहाँ पे या कोई बैनर बना रहे हैं, तो उसका सभी का साइज अलग अलग होता है। तो जैसे देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारा साइज आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो अगर इसमें कोई साइज आपको पसंद आ रहा है तो आप अपने अकॉर्डिंग इसका साइज ले सकते हैं। अदरवाइज आप खुद से यहाँ पे कस्टम वाला जो ऑप्शन है यहाँ पे आप खुद से दे सकते हैं, जिसमें यहाँ पे मिलीमीटर है तो इस पर क्लिक करेंगे तो आपको इंच में, पिक्सल में, यानी feet, dots, kilometres, metre, centimetres सभी में आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो जो भी यूनिट आपको यहाँ पे लेना है आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे ओरिएंटेशन है, ये देख सकते हैं आप ओरिएंटेशन है। तो ओरिएंटेशन का मतलब होता है कि आप किस डायरेक्शन में खड़ा लेना चाहते हैं पेज या सोया हुआ, तो ये ओरिएंटेशन है। इसके बाद यहाँ पे रेजुलेशन है, जितना ज़्यादा रेजुलेशन आप रखेंगे उतना ज़्यादा क्लियर आपका जो बनेगा डॉक्यूमेंट वो देखने में लगेगा। इसके बाद नॉर्मली क्या करना है, ये सारा चीज़ को आपको सेट कर लेना है। तो हम यहाँ पे नॉर्मली बिजनेस आईडी कार्ड ले रहे हैं, ऑटोमेटिक बाय डिफॉल्ट यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद क्या करना है, नॉर्मली ओके पे प्रेस करना है। तो जैसे ही आप ओके करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस खुलेगा। तो इस साइड में जो अभी देख रहे थे हम पहले से ही ये आ रहा है, तो इसको कलर पैलेट बोला जाता है या कलर डॉकर भी बोला जाता है, ठीक है। तो ये colour palette and colour docker इसको बोला जाता है। तो इसमें बहुत सारा कलर होता है। तो देख सकते हैं जैसे जैसे हम कर्सर को ऊपर नीचे कर रहे हैं तो बहुत सारा इसमें कर्सर देखने को मिल रहा है। एक चीज इसमें क्या है कि अगर आपको यहाँ पे ग्रीन कलर है तो ग्रीन कलर पे अगर माउस का लेफ्ट बटन को दबा के आप रखते हैं कुछ समय के लिए, तो इसके बाद यहाँ पे एक और यहाँ पे डॉकर आपको सामने खुलने को मिलेगा। देख सकते हैं कि जैसे हमने इस पे दबा के रखा तो इस तरीके से यहाँ पे डॉकर खुल रहा है।
तो ये डॉकर खुल रहा है तो हरा के अंदर और आपको हरा लेना है या हल्का हरा लेना है तो आप ले सकते हैं। ऐसा एक पे नहीं, आप जितना पे भी जो भी कलर पे आपको लेना है उस पर दबा के रखना है और उसका क्या है कि कलर डॉकर आपके सामने यहाँ पे खुल जाएगा। आप यहाँ पे जैसे ही दबा के रखेंगे तो आपको यहाँ पे सभी कलर का यहाँ पे कलर डॉकर खुल जाएगा और कलर डॉकर खुलने के बाद आप इसमें से जो भी रंग का कलर लेना चाहते हैं आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ से कलर ले सकते हैं। तो I hope कि आप समझ रहे हैं ये कलर डॉकर है। अगर आप यहाँ से जो भी कलर पिक करते हैं वही सेम कलर आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेगा। कैसे? जैसे इधर में ये हमारा टूल्स है, ठीक है, ये हमारा टूल्स बार है या टूल्स समझ रहे हैं आप, टूल्स है। तो यहाँ पे जैसे हम एक इलिप्स टूल ले रहे हैं तो इसका शॉर्टकट एफ सेवन है। तो ये देख सकते हैं, अगर आपको CorelDRAW का शॉर्टकट चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल पे जाके वहां से डाउनलोड कर सकते हैं, हमने ऑलरेडी डाल दिया है, ठीक है। या आप इंस्टाग्राम से भी डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टाग्राम का ये हैंडल है, यहाँ से आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो नॉर्मली यहाँ पे हम एक टूल लेते हैं तो कुछ इस तरीके से ये टूल को ड्रॉ किया हमने। इसमें देख सकते हैं कि अभी कलर यहाँ पे फिल हो गया ऑटोमेटिक यहाँ पे कलर, क्योंकि यहाँ पे कलर चूज है। तो अगर इसमें हमको कोई दूसरा कलर फिल करना है तो जैसे देख सकते हैं इसमें हमको ये ब्लू फिल करना है तो क्या करना है, ब्लू पे एक बार आपको क्लिक करना है, इसमें कलर ब्लू हो जाएगा। अगर इसके बाहर का कलर यानी कि आउटलाइन को अगर व्हाइट करना है तो व्हाइट कलर पे आपको राइट क्लिक करना है, ठीक है। बाहर के कलर के लिए राइट और अंदर के कलर के लिए क्या करना है कि आपको लेफ्ट क्लिक करना है। जैसे देख सकते हैं यहाँ पे ब्लैक हो गया, अगर आपको रेड करना है तो देख सकते हैं यहाँ पे रेड हो गया। तो ये इस तरीके से वर्क करता है, ठीक है। तो इसको नॉर्मली हम यहाँ पे डिलीट कर देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे मेन्यू देखने को मिल रहा है जिसमें file menu, edit, view, layout, object, ये सारा ऑप्शंस को हम लोग आने वाले वीडियोज में देखेंगे एंड प्रॉपरली वर्क करके भी देखेंगे कि क्या है और कैसे वर्क होता है। तो सबसे पहला टूल हम इस वीडियो में देखते हैं क्या कि पिक टूल। तो पिक टूल पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो पिक टूल के साथ यहाँ पे दो तीन टूल आपको और देखने को मिलेगा, pick tool, free hand tool and free transform. तो सबसे पहले हम लोग पिक टूल समझते हैं। पिक टूल आपका एक तरह से समझिए कि फ्री कर्सर होता है। ये फ्री कर्सर आपका होता है जो आप कहीं भी फ्रीली आसानी से ले जा सकते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पे कुछ हमने ये ड्रॉ किया तो यहाँ पे फ्री टूल लेने के बाद क्या है कि इसको हम आसानी से कहीं भी ले जा सकते हैं, यानी समझिए आपका माउस का कर्सर ही ये एक तरह से है। इसके बाद हम लोग देखते हैं फ्री ट्रांसफॉर्म टूल। तो फ्री ट्रांसफॉर्म टूल क्या करता है कि जैसे अभी ये टूल हमने ये बनाया आर, तो जैसे कि हमने यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बनाया तो ये स्ट्रक्चर को जैसे चाहेगा ये अपने अकॉर्डिंग इसको घुमा सकता है, बढ़ा सकता है। तो ये क्या वर्क करता है, फ्री ट्रांसफॉर्म टूल। जैसे देख सकते हैं ये स्ट्रक्चर है, इसको कुछ इस तरीके से यहाँ पे बना दिया, तो ये वर्क करता है फ्री हैंड टूल। तो ये कैसे यहाँ पे डबल हो गया, जैसे देख सकते हैं यहाँ पे हमने इसको लेफ्ट पकड़ के आपको इस तरीके से यहाँ पे लाना है। अगर आप छोड़ देंगे लेफ्ट बटन तो ये सिंगल ही रहेगा। तो हम यहाँ पे डबल कैसे होगा, जैसे इसको लेके कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको लाना है, कुछ इस तरीके से यहाँ पे लाए। लेफ्ट बटन को छोड़ने से पहले आपको राइट बटन एक बार क्लिक कर देना है, तो देख सकते हैं यहाँ पे डुप्लीकेट हो जाएगा, अदरवाइज आपका डुप्लीकेट नहीं होगा। तो थोड़ा सा आपको प्रैक्टिस करना होगा, ये आपका डुप्लीकेट बन जाएगा। तो इसको नॉर्मली हम यहाँ पे क्या करते हैं कि डिलीट कर देंगे। इसमें हम देखते हैं जैसे ये हमारा स्ट्रक्चर बन गया, तो इस पर नॉर्मली अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे क्लिक करने के लिए आपको पिक टूल लेना होगा। पिक टूल लेने के बाद इसको आप क्लिक कर सकते हैं और क्या कर सकते हैं, जैसे आप अपने अकॉर्डिंग इसको छोटा कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से हमने छोटा कर दिया इसको और इसको सेंटर में ला के रखना है। इसका आउटलाइन आपको नहीं लेना है, तो देख सकते हैं यहाँ पे ये नो कलर है, इस पर राइट क्लिक कर दीजिए तो इसका आउटलाइन नहीं आएगा। इसके बाद नॉर्मली इस पर क्लिक करना है, तो जैसे क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपके सामने आएगा। तो ये एक गोल पॉइंट आपको देखने को मिलेगा। तो इस पॉइंट को कुछ इस तरीके से ला के यहाँ पे सेंटर पे रखना है। सेंटर पे रखेंगे तो नोड आपको लिखा हुआ आएगा। इसके बाद क्या करना है, कुछ इस तरीके से यहाँ पे एक बार आप क्लिक करिए और राइट क्लिक कर देना है, तो आपका डुप्लीकेट हो जाएगा। और आपको अब कुछ नहीं करना। अगर आप कंट्रोल are दबा के रखते हैं तो ये देख सकते हैं कि आपका यहाँ पे फूल में ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। तो इसी तरीके से बहुत सारा प्रोजेक्ट है जो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे एंड इसके साथ साथ बहुत सारा टूल के भी बारे में हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों तक शेयर करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।